नमस्कार दोस्ते एक बार फिसेफ का बढ़ बस्वागते सभी सर्विंग और रिटर फोजी भाईयों के एक मात्र बुरोसे वंजी डुरुप चैनल सैनिक न्यूज चैनल में दोस्तो वन ड्रेक वन पैंसन को लेकर एक ताजा और बड़ी ख़बर निकल के सामने आ रही है जी हां दोस्तो 15 अगस्त को होगी गोसना तो चलिए इस वीडियो की माईदयम से जानते हैं कि वन ड्रेक वन पैंसन को लेकर क्या ताजा ख़बर निकल के सामने आई हैं तो इसस इस वीडियो में आपको वताएंगे कि अर्च सेनिक बलो के लिए वन रेक वन पैंसन को लेकर क्या खबर हैं, वहीं हमारे एक्स रिश्मन के लिए सुप्रिम कोड की तरफ से क्या है ताजा अपडेट, वहीं वन रेक वन पैंसन डिविजन में क्या ताजा खबर आई हैं, सार सेना की तरज पर केंद्रिय अर्च सेनिक बलो को वन रेक वन पैंसन का इंतजार क्या पियम लाल किले की प्राचिर से करेंगे एलान, जीहां दोस्तों केंद्रिय अर्च सेनिक बलो के करीबन 11 लाग अधिकारे और जवनों को सेना की तरज पर वन रेक वन पैंसन मिलने की र कनफर्डेशन और पेरमिलेक्टिव फॉर्सेज वेलफेर असोचेशन के महासचिव रणवीर सिंग कहते हैं कि केंद्रिय अर्शेनिक बलो में 2004 से पुरानी पैंसन व्यवस्ता खतम कर दी गई थी उन्होंने काया कि पेम मोदी से आगरे हैं कि इस बार स्वतंतरता दिवस के केंद्रिय अर्शेनिक बलो के लिए पुरानी पैंसन बाहली और वन रेक वन पैंसन देने की गोसना करें केंद्र सरकार इन जवानों और अधिकारियों के लिए ये कदम उठा लेती हैं तो इसे सरद के चोकीदारों की होसला अबजाई होगी रणवीर सिंग ने काए कि अगर सुतंतरता दिवस पर ये गोसना हो जाती हैं तो पुलवानमा वे गलवान गाटी के सहीदों के लिए इससे बड़ी सच्ची सरदान जली कोई नहीं हो सकती हैं पेरामलेक्री फॉर्सेस के लाखो जवानों बॉर्डर और देश की आंतरिक सुरुट सा व्यवस्ता में लगे हैं ऐसे में उनके लिए ये गोसना होनी चाहिए तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि पेरामिलेक्री फॉर्सेस के जवानों के लिए भी वन रेक, वन पैंसन और पुरानी पैंसन व्यवस्ता लागू हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और जादा से जादा लोगों तक सेहर जरूर कीजिए और नीचे कॉमेंट सेक्षन में अपना ओपिनियन जरूर दीजे आपको बदाते कि अर्शनिक बलो के परती बेदबा वे सोतेले वेवार को लेकर लाखों परिवारों में बारी रोज एम बेचनी व्याप्त है पुरानी पैंसन बाहली वन रेक वन पैंसन वे और्गनाइजड ग्रूप ए सर्विसे जैसी मांगों के लिए लंबे समय से आवाज उठाई जा रही है लेकिन सरकार की तरब से इन मांगों को अभी तक पूरा नहीं किया गया है लेकिन डर्वी से का कहना है कि हमें उम्मीद कर सकते हैं कि परदान मंदरी नराइदर मोजी लाल के लिए की प्राचिर से अब की बार 15 अगस्त को वन रेक वन पैंसन की गोसना जरूर करें जैसे कि 2015 में सेना के लिए उन्होंने की थी दोस्तों अब बात करते हैं कि वन रेक वन पैंसन को लेकर एक्स रिष्मेन के लिए क्या है ताजा खबर तो सबसे बहले दोस्तों बात करते हैं कि सुप्रीम कोट में जो हमारा असली वाली वन रेक वन पैंसन को लेकर एक कमीटी का गठन किया गया था उस कमीटी को अपनी रिपोर्ट एक मेने के अंदर सौपनी थी लेकिन एक साल बीत जाने के बाद भी अभी तक कमीटी ने अपनी रिपोर्ट रख्षा मतरले को नहीं सौपी है ऐसे में दोस्तों आप कह सकते हैं कि वन ड्रेक वन पैंसन का रिविजन का जो मामला है वो ठंडे बस्ते में चला गया है वहीं दोस्तों COVID-19 का जो ये परकोप लगातार अमारे देश में बढ़ता ही चला जा रहा है उसको देखती हुए भी हमें और इंतजार करना पड़ सकता है तो दोस्तों ये थी वन ड्रेक वन पैंसन मामले में कुछ ताजा जानकर ये वीडियो को लाइक सेर और चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए इसी के साथ जे हिंद जे बारत